So hey guys, welcome back to my channel So अगर तुम बहुत साल से Pokemon दीख रहे और तुम Pokemon के एक कटर फैन हो तुमें Ken Sugimori के बारे में तो पता ही होगा जो कि Pokemon के एक लीड डिजाइनर है यही Pokemon को ड्रॉ करते हैं डिजाइन करते हैं तो आज हम इनी अन्नोन आर्टिस के बारे में बात करने वाले हैं So let's begin So number 5 पर आता है Mega Charizard X जो कि one of the best designs में से एक है Blue Flames and Black Team इसे बहुत ज़्यादा ही सूट करता है और इसके डिजाइनर का नाम है तो मोहिरो की तकाजे और लास्ट में एक ही चीज़ बतलूँगा इन्होंने बहुत बढ़ी आकाम किया है So number 4 पर आता है Sinokko one of the strongest and popular Pokemon Garchomp और इनका डिजाइनर का नाम है तकाव Uno और इन्होंने नॉर्मल और Mega दोनों ही डिजाइन किया है जो कि one of the best designs में से एक है और इन्होंने बहुत बढ़ी आकाम किया है So number 3 पर आता है Charizard जो कि one of the strongest and popular Pokemon है जिन One से और इसका डिजाइनर का नाम है Akatsu Nishida और इन्होंने बहुत ज़्यादा यह अच्छा डिजाइन किया है इसलिए तो यह Pokemon इतना ज़्यादा popular है और fan favorite है So number 2 पर है one of the cutest Pokemon हाँ मैं बात कर रहा हूँ Eevee के पारे में इस क्यूट से design के creator है Modofumi Fujiwara And Eevee के दो evolution भी इन्होंने ही create किया है So number 1 पर आता है one of the popular Pokemon And that is Greninja और इसके बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है इसका design, इसका power, सब कुछ awesome है और इसका designer है Yusuke Ohumara And इसने बहुत जादी अच्छा design किया है So guys यह रहाज का video अगर तुमें पसंद आए तो like, share, comment, subscribe कर देना मिलता है अगले जनम में कर दो झाल झाल